सब्सक्राइब करिए धनो की दुनिया यूटूब चैनल को और साथ ही बेल आइकॉन दबा लें ताकि आगे आने वाले वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिलते रहें 29 अगस्त की सुभा से धनोराशी वाले जातकों का चमक उठे का भाग गे नमस्कार दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल धनो की दुनिया में दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे 29 अगस्त यानि की शनिवार के दिन क्या होने वाला है धनोराशी वाले के साथ कैसे उनका भाग गे चमकेगा शनि की क्रिपा कैसे रहेगी उनके उप़र सनी देव कैसी क्रिपा करेंगे 29 अगस्त का दिन उनका कैसा रहेगा धनोराशी वाले जातकों के लिए इस वीडियो में जानेंगे हम लोग यही वीडियो की शुरुआत करते हैं उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब पर जरूर कर दीजेगा जानते हैं 29 अगस्त का दिन धन राशी वाले जातकों के लिए क्या क्या बदलाव लाने वाला है सबसे पहले बात करेंगे आपकी आज एविका कैसी रहीगी जीवन कैसा रहेगा अपनी बात सीमित और शाफ सब्दों में दूसरी के सामने रख पाएंगे आज आप सारा का सारा द्यान अधिक से अधिक धन प्राप्ति की और आप लगाने में काम्याब रहेंगे और धन प्राप्ती होगी भी शानी की क्रिपा ऐसी बन रही है जिसे आप जो भी काम करेंगे आज के दिन यानि कि 19 अवस्त के दिन वो आपको अवश्य पूरा होगा धन प्राप्ती के पूरे पूरे योग देख रहे हैं शानी की क्रिपा आपके उपर होने वाली इसलिए कहीं भी रुखा हुआ धन था वो आपको उस दिन मिल सकता है कोई भी काम शुरू करना साथ चाते हैं तो शनी देव को प्रणाम करके शुरू करिए वो काम आवश्य मिल पूरा होगा और आपको शफलता भी मिलेगी उसमें और अगर धन से कोई काम फसा पड़ा था आपका नहीं हो पा रहा था वो शनीवार के दिन हो सकता है परिवारी के जीवन की बात करें तो संतान की तरफ से शुब समचार मिलने के शंकियत दे रहे हैं शनी देव आपकी प्रगती होगी और स्त्रियों मित्रोश शहयोग भी मिलेगा घर में किसी मेहमान का आगमन भी हो सकता है इस दिन बात करते हैं आर्थिक इस्तितिकी खारिच शेतर में शनी देव के क्रिपा से सकती का सही प्रियोग आपको जो होगा आप जहां उर्जा का सही प्रियोग करेंगे लाव प्रद रहेगा लावदाय कर शिद्ध होगा खर्चे इस दिन नियंद्रित रहेंगे फिजुल खर्ची नहीं होगी फिजुल खर्ची नहीं करिए परंतु धर्म के कार में खर्चे अगर आते हैं आपके पास ऐसे option हैं अगर आपको ऐसे मौके मिलते हैं कि धर्म से कुछ पैसे देने पड़ रहे हैं आपको दान करने पड़ रहे हैं तो करिए आपके लिए नुकसान नहीं है ये शुबफल पर दान करेगा स्वास्त की बात करें तो ये दिन शेयत को लेकर धोड़ा साब आपको शागानी बरतने करीव होते हैं मगर कोई अच्छी ख़बर मिल सकती है इस दिन आपको जो मानसिक तनाव को आपके खत्म करतेगी सुझावा है आपके लिए सुबह सुबह उठके शनी देव की पूझा करिए शनीवार का दिन है पीपल के पेड में जल डा दिये और वहां से बिना पीछे देखे वापस आ जाईए और फिर अपने काम पे जाईए आपके सारे काम सिद्ध होंगे यही सला है आपके लिए तो दोस्तों यह रहा 29 अगस्त के दिन शनी की कैसे किरपा रहेगी धनुराशी वाले चातकों पर उम्मीद करता हूं दोस्तों यह वीडियो आप सबी को अच्छी लगी होगी अच्छी लगी तो लाइक कर दें कमेंट सक्षन में जय शनी देव जरूर लिखें चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें बगल में नाटिफिकेशन बल बटन भी जरूर दबाएं तक याने वाले अगले वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिल जाएं तो चलिए दोस्तों लोग फिर मिलते हैं आप से एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, आसपास सफाई रखिए, गरवालों का खायाल रखिए आपका दिन मंगल में बीते, अच्छा बीते, 29 सकस्त का दिन धेर सारी खुशियान लेकर आएं आपके लिए, यही कामना करते हैं जैश शानी देव, आपका आने वाला शमय मंगल में हो